नमस्कार, मैं प्रीति SK Live में आप सबका स्वागत है। बढ़ते हैं आज की कुछ मुख्य खबरों पर।
तृणमूल कांग्रेस मजदूर यूनियन की भूख हड़ताल को खत्म करते हुए सहकारी श्रमिक अधिकारी कार्यालय में त्रिपक्षीय बैठक बुलाई गई है। लगातार दो बेटियों को जन्म देने के कारण ससुराल वाले ने महिला की गला दबाकर हत्या कर दी। sikkim फुटबॉल एसोसिएशन व रेफरी बोर्ड के बीच मतभेद खुलकर सामने आ गया है।
अब खबर विस्तार से। पाथरघाटा अंचल तृणमूल कांग्रेस की ओर से 21 जुलाई के शहीद दिवस कार्यक्रम के समर्थन में पदयात्रा की गई। अंचल सभापति रामानंद बर्मन के नेतृत्व में सोमवार को निकाली गई है।
पदयात्रा में काफी संख्या में लोग शामिल हुए। पदयात्रा पत्थरघाटा के पाचकलगुड़ी से निकाली गई, जो खपरेल बाजार में जाकर समाप्त हो गई। रामानंद वर्मा ने कहा कि 21 जुलाई की सभा में ज्यादा से ज्यादा लोगों से शामिल होने की अपील करते हुए यह पदयात्रा निकाली गई।
चाय बागान तृणमूल कांग्रेस मजदूर यूनियन के तरफ से पिछले चार दिन से जारी भूख हड़ताल को खत्म कराते हुए मंगलवार को माल सरकारी श्रम अधिकारी कार्यालय में त्रिपक्षीय बैठक बुलाई गई है।
अब बैठक के नतीजे पर श्रमिकों को निगाह टिकी हुई है। हालांकि इससे पहले सोमवार को बागान श्रमिकों को लेकर गेट मीटिंग तृणमूल श्रमिक संगठन ने Terai Dooars plantation worker union द्वारा की गई थी। सोमवार को नाटकी चाय बागान में गेट मीटिंग की गई। बताते चले कि नाटकी चाय बागान के कर्मी लोपा मांझी को निकाले जाने व तेरह श्रमिकों को बिना कामकाज के पैसे दिए जाने के विरोध में चाय बागान तृणमूल कांग्रेस मजदूर यूनियन की ओर से पिछले चार दिनों से बागान में अनशन किया जा रहा है। अनशन के चौथे दिन संगठन के केंद्रीय सभापति व अलीपुरद्वार जिला परिषद के सभापति मोहन शर्मा, सांसद दर्शक दशरथ तिर्की, विधायक बुलू चिकबराई, सुकरा मुंडा पहुंचे थे। उन्होंने शरबत पिलाकर अनशनकारियों का अनशन समाप्त कराया।
दक्षिण दिनाजपुर जिला के बीजेपी सभापति सुवेंद्र सरकार को गिरफ्तार कर लिया गया है। पार्टी की महिला नेत्री की आत्महत्या के मामले में उन्हें गिरफ्तार किया गया है।
गत चार जून को बुनियादपुर में पार्टी की महिला मोर्चा की सह सभापति में मौसमी मजुमदार ने आत्महत्या कर ली थी। आरोप है कि सभापति शुभेंदु सरकार के कारण ही ऐसा हुआ है। मृत मौसमी मजुमदार को दल विरोधी काम करने के आरोप में पार्टी से बर्खास्त किया गया था। इससे अपमानित होकर उन्होंने यह कदम उठा लिया था। मौसमी मजुमदार के पति ने इसके लिए सीधे तौर पर बीजेपी सभापति को जिम्मेवार ठहराते हुए थाना में शिकायत दर्ज कराई थी।
सिलीगुड़ी डिटेक्टिव डिपार्टमेंट पुलिस ने चोरी के स्कॉर्पियो के साथ दो लोगों को गिरफ्तार किया। सोमवार रात को लाटागुड़ी से वाहन को बरामद किया गया है।
मिली जानकारी के अनुसार गोरखपुर से एक नए स्कॉर्पियो की चोरी करके दो असामाजिक तत्व स्कॉर्पियो के बेचने के इरादे से इसे लाटागुड़ी लाए थे। गुप्त सूचना के आधार पर सिलीगुड़ी डिटेक्टिव डिपार्टमेंट की पुलिस ने स्कॉर्पियो को बरामद किया। स्कॉर्पियो में सिलीगुड़ी का टीसी नंबर लगाया गया है। मंगलवार को आरोपियों को सिलीगुड़ी महकमा अदालत में पेश किया गया। पुलिस मामले की जांच कर रही है।
अब लेते हैं एक छोटा सा break.
This is your chance to kickstart your career in journalism.
Without any prior experience, you can join the race to be the best citizen journalist in North Bengal and Sikkim. Shoot your local news and views using a smartphone or a camera and send it to us along with the script at sklivecitizen at gmail.com or WhatsApp us at 7432944774. Monthly, three winners will get a free photography, videography or video editing course at SIDWAPS. Please note, do not use this platform for any discriminatory or prejudicial behavior to incite harsh political feelings.
Break के बाद नजर डालते हैं आगे की खबरों की तरफ। न्यू जलपाईगुड़ी थाना इलाके के शांतिपाड़ा में सोमवार रात 10 बजे दो पक्षों के बीच झगड़े में 12 लोग घायल हुए हैं। इस घटना से इलाके में काफी तनाव है।
आरोप है कि रथ मेला के दौरान दो बच्चों के बीच कहासुनी पहले शुरू हुई। इसके बाद इस मामले में उनके परिजन कूद पड़े। दो पक्षों के बीच हाथापाई शुरू हो गई। घटना में गंभीर रूप से घायल पांच लोगों को अस्पताल में भर्ती कराया गया है। घटना दो पक्षों से किसी को भी गिरफ्तार नहीं किया गया है।
पर्यावरण संरक्षण के लिहाज से पेड़ लगाओ प्राण बचाओ अभियान फुलबाड़ी के एक नंबर अंचल में शुरू किया गया है।
मंगलवार को फुलवाड़ी एक अंचल के सभी इलाकों में पौधे लगाए गए। इस मौके पर फुलबाड़ी एक नंबर अंचल के प्रधान तपन सिंह व अन्य मौजूद रहे। अंचल में नीम के पेड़ अधिक से अधिक लगाए गए हैं।
उत्तर दिनाजपुर जिला के इस्लामपुर ब्लॉक के कॉलेज पाड़ा में उर्दू एकेडमी तैयार होने जा रहा है। उर्दू एकेडमी के शुरुआत होने से उत्तर बंगाल में उर्दू भाषा का विकास होगा।
उत्तर दिनाजपुर जिला में बावन प्रतिशत मुस्लिम समुदाय के लोग रहते हैं। इस्लामपुर महकमा में उर्दू भाषा के विस्तार के लिए उर्दू अकादमी गठित करने का निर्णय हुआ है। राज्य सरकार की ओर से इसका अनुमोदन भी मिल चुका है। दस करोड़ अंठानवे लाख रुपए खर्च करके इसे तैयार किया जाएगा। उर्दू कमीशन के चेयरमैन अकादमी का निरीक्षण किए हैं। उनके साथ राज्य के मंत्री गोलाम रब्बानी भी मौजूद रहे थे। मंत्री का कहना है कि अगले तीन महीने में यहाँ पठन पाठन शुरू हो जाएगा।
लगातार दो बार बेटियों को जन्म देने के कारण ससुराल वालों ने महिला की गला दबाकर हत्या कर दी। घटना मालदा के हरिश्चंद्रपुर थाना के सालालपुर गांव में घटी।
स्थानीय सूत्रों के अनुसार हरिश्चंद्रपुर थाना के बालूरघाट गांव के निवासी तांजीमा बीवी की शादी छह साल पहले सलालपुर के नहरालुल शेख के साथ हुई थी। लगातार दूसरी बार बच्ची के जन्म के बाद तंजीमा बीबी के खिलाफ अत्याचार शुरू हो गया। सोमवार को गला दबाकर महिला की हत्या कर दी गई। हरिश्चंद्रपुर थाना पुलिस ने मामले की जांच कर रही है।
Sikkim फुटबॉल एसोसिएशन व रेफरी बोर्ड के बीच मतभेद खुलकर सामने आ गया है। एसएसएफ ने इंडियन फुटबॉल फेडरेशन से एक साल के लिए रेफरी बोर्ड को निलंबित करने की मांग की है।
इस संबंध में उसने फेडरेशन से पत्राचार किया है। बोर्ड अध्यक्ष छामचुंग लामा ने बताया कि एसएसएफ ने हम लोगों को इस बारे में ना तो कोई सूचना दी और ना ही कोई नोटिस दिया गया। आधिकारिक बयान के बजाय इसे मीडिया में ला दिया गया।
अब तक के लिए इतना ही। बाकी खबरों के लिए देखते रहे SK Live, आपका समय आपकी खबर। नमस्कार।